घर में पड़ा है यूरिया, क्यों बना रहे हो दूरिया। जी हाँ किसान साथियों, ये लाइनें उन किसान भाइयों के लिए हैं जो अभी यूरिया का संकट झेल रहे हैं और इधर उधर लाइनों में लगने के बाद भी अधिकारी उन्हें सिर्फ एक या दो बोरी पकड़ा रहे हैं और उनको काफ़ी ज़्यादा संकट का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि मध्य प्रदेश और सभी राज्यों में जहाँ पर अभी रबी की फसल लगाई गई है वहाँ पर लगातार यूरिया की कमी महसूस हो रही है। इसके पीछे क्या कारण है वो तो पता नहीं है, क्या कालाबाजारी है या जो मुनाफाखोरी कमा रहे हैं या जो स्टॉक कर लिया है किसी ने, क्योंकि लगातार यूरिया की सप्लाई तो चालू है फिर भी यूरिया की इतनी संकट क्यों आ रही है, तो उसकी भी बात करेंगे। साथ ही साथ में यूरिया का क्या विकल्प है, हमारे घर में यूरिया कैसे मौजूद है, हम उसका कैसे उपयोग कर पाते हैं, कितनी मात्रा में कर सकते हैं, क्या वह यूरिया के जैसा ही रिजल्ट दे पाएगा, वह सभी बातों की इसमें जो है जानकारी आपको देने वाले हैं, जिसमें कि हमें कौन सी चीज़ लेना है, कितनी मात्रा में लेना है, उसका उपयोग कब करना है, कौन सी सावधानियों के साथ करना है, ऐसी तमाम जानकारी की बात करेंगे, जिससे कि आप अपने घर पे ही यूरिया की पूर्ति कर पाएँ और अपनी फसलों को यूरिया की कमी के कारण उत्पादन कम होने की जो शिकायत आती है उससे बचा पाएँ। तो उसकी संपूर्ण जानकारी देंगे, तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, जिससे आपको पूरी जानकारी समझ में आए और आपको हमारी जानकारी, हमारी मेहनत, हमारे बताने का तरीका पसंद आए तो आप लाइक जरूर करें, जिससे हमारा हौसला बढ़ सके। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक इस महत्वपूर्ण जानकारी को पहुँचाने के लिए व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर भी जरूर करें, जिससे वह भी इस जानकारी का लाभ ले सके और हमारी मेहनत सफल हो। और खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और किसानों से जुड़े हर एक मुद्दे की जानकारी को जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटे का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे कि हम जो भी जानकारी की वीडियो डालेंगे वह आप तक बिना देरी के जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगा। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। साथियों, जानकारी लेकर मैं हाजिर हूँ आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल, आपके अपने यूट्यूब चैनल desh ki Saan hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, लगातार हम देख रहे हैं कि यूरिया की जो कमी महसूस हो रही है, किसान भाई लाइन में लगते हैं उसके बाद भी दो बोरी लगती हैं और बाजार में जो दो सौ साठ रुपये की या सत्तर रुपये की बोरी है वह चार सौ रुपये तक भी मिल रही है और चार सौ रुपये मिलने के बाद भी जो व्यापारी हैं वह साथ में अन्य प्रोडक्ट दे रहे हैं, जिससे कि किसान भाइयों का खर्चा बढ़ रहा है, उनको आवश्यकता नहीं है फिर भी वह लेना पड़ रहा है। तो इस समस्या से हम कैसे बच सकते हैं उसकी अगर बात करें तो किसान साथियों, आप यूरिया की जगह नैनो यूरिया भी ले सकते हैं, जो कि बोतल में आता है, लिक्विड में आता है और उसका भी शानदार और तत्काल रिजल्ट रहता है, कोई बुराई नहीं है, सिर्फ किसान भाई उसे अपना नहीं रहे हैं। नैनो यूरिया के क्या लाभ हैं, कैसे उपयोग करना है, उसकी जानकारी के वीडियो भी चैनल पर अपलोड कर रखे हैं, आप पूरा विस्तृत से देख सकते हैं। पर आपको नैनो यूरिया भी नहीं खरीदना है, यूरिया भी महंगा पड़ रहा है, तो आपके घर में ही यूरिया जैसी चीज़ पड़ी है जो कि यूरिया के समान ही कार्य करेगी, सस्ता काम करेगी, बिना खर्चे के काम करेगी। तो वह चीज़ है किसान साथियों जो आपके घर में दही बनता है, गाय भैंस का दूध हर किसान भाई के पास है तो वह दही बना सकता है, या आम जो घरों में तो दही रोज़ ही बनता है और हम उसका छाछ बनाकर घी निकालते हैं, तो उस दही का उपयोग आप यूरिया की जगह कर सकते हो। अब सवाल आता है कि दही का उपयोग हमें कैसे करना है, कितनी मात्रा में करना है और कौन सी फसल में करना है। तो किसान साथियों, दही का उपयोग आप यूरिया की जगह हर फसल में कर सकते हो, चाहे आप वह सब्जी वर्गीय फसल हो, कंद वर्गीय फसल हो या जो दलहन तिलहन फसलें हो, सभी में उसका उपयोग हम कर सकते हैं। तो वह कैसे काम करता है उसकी बात करें तो वह यूरिया के समान ही कार्य करता है और वह यूरिया की पूर्ति आपके खेतों में कर देगा। उसको देने के बाद अगर आप यूरिया नहीं मिलता है और नहीं दे पाते हो तो भी कोई भी उसमें दिक्कत नहीं है, वह उसकी पूर्ति कर देगा। अब कितने दिन की फसल में उसका उपयोग करना है किसान साथियों, अगर उसकी बात करें तो आप उसकी जो शुरुआती पंद्रह दिन से लेकर कभी भी उसका स्प्रे कर सकते हो। जब आपको यूरिया की डिफिशियंसी महसूस हो रही हो तब आप कभी भी जो है जो दही है उसका उपयोग यूरिया की जगह कर सकते हो। बात करें उसके उपयोग की मात्रा की तो किसान साथियों प्रति एकड़ के हिसाब से अगर बात करें तो ढाई किलो से लेकर तीन किलो तक दही आपकी जो प्रति एकड़ की यूरिया की पूर्ति कर देगा। अब उसके उपयोग की बात करें तो उसको आपको डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में अच्छे से मिलाकर ढाई से तीन किलो जो दही लेकर डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे सिंचाई के बाद या सिंचाई के पहले जब खेतों में ओस ना हो उस समय आपको कर देना है। इसके साथ में आपको और कुछ नहीं मिलाना है, सिर्फ पानी की मात्रा में ढाई से तीन किलो दही लेकर प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करना है। आपको ऐसा चमत्कारी और ऐसा रिजल्ट मिलेगा कि आपको देखने लायक होगा कि हाँ, यूरिया की जगह हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो किसान साथियों, आपको दही की मात्रा लेकर एक समान पूरे जो आपकी जो कि जितनी भी ज़मीन है उसके हिसाब से इतनी मात्रा लेकर आपको उसमें एक समान स्प्रे कर देना है, जिसके बाद में दो से तीन दिन बाद ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा और आपको यूरिया की कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होगी। अब बात करें इसके खर्चे की तो प्रति एकड़ आपको ढाई से तीन किलो हमने जो दही की मात्रा बताई है। आप अगर घर पर तैयार करते हो तो प्रति लीटर दूध का जो है डेढ़ किलो तक दही बन जाता है, क्योंकि उसमें पानी की मात्रा भी जाती है और सब कुछ मिलाकर आपको वह तीस से चालीस रुपये प्रति किलो का ही खर्चा आता है। तो तीन किलो का सौ से एक सौ बीस रुपये का ही खर्चा आता है और वह यूरिया की जो है दो बोरी या डेढ़ बोरी तक की पूर्ति कर देता है। यानी कि आम भाषा में अभी चार सौ रुपये में यूरिया मिल रहा है तो आठ सौ रुपये आपका लगता है, वहाँ पर आपका सौ रुपये या सवा सौ रुपये में ही काम होने वाला है और रिजल्ट सेम उसके जैसा ही मिलेगा। प्लस में आपको जो है ऑर्गेनिक खेती की तरफ बढ़ावा मिल रहा है। आपकी जो भूमि है उसमें जो यूरिया या नाइट्रोजन नुकसान करता है वह भी उसके साथ में नहीं होगा। भूमि में जो उर्वरा क्षमता है वह बनी रहेगी। जो हमारे सहायक कीट है या जो मित्र कीट है उनको भी उससे नुकसान नहीं होता है और जो सस्ता भी पड़ रहा है। उसके बाद में यूरिया की तरह भी काम करेगा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को बढ़ाएगा, हरित लवक जो फसल में होता है उसको अच्छे से बढ़ाएगा और भोजन करने की जो प्रक्रिया है पौधे की उसे डिस्टर्ब नहीं करेगा, बिल्कुल उसे तनाव से मुक्त रखेगा और आपका उत्पादन बराबर आएगा और बिल्कुल भी आपको यूरिया की कमी महसूस नहीं होने वाली है। और साथ ही साथ आप प्रति एकड़ 700 से 800 रुपये अपने घर पर जो है यूरिया की जो मदद के सहायता से आप बचा सकते हो। उसके बाद में आपको कहीं भी भटकने की आवश्यकता नहीं है, कहीं भी लाइनों में लगने की आवश्यकता नहीं है और ज़्यादा पैसा देने की आवश्यकता नहीं है। तो आप इस प्रकार से इस चीज़ को उपयोग कर सकते हो और आपके यहाँ पर यूरिया और जो तरल यूरिया यानी कि नैनो यूरिया है उसकी उपलब्धता है तो कुछ मात्रा में उसका उपयोग भी कर सकते हो और आप इस विधि से भी यूरिया की पूर्ति कर सकते हो। तो किसान साथियों, यह थी जो है यूरिया की जगह कौन सा विकल्प है, कितनी मात्रा में, कितनी जगह में, किस हिसाब से उपयोग करना है, उसकी संपूर्ण जानकारी और आपकी समस्या को यह उपयोग करके आप अपनी समस्या को 100% तक खत्म कर सकते हो। और इसे कितनी भी बार हम उपयोग कर सकते हैं, इसके कोई साइड इफेक्ट फसलों पर नहीं होते हैं। तो यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपके इसके बारे में कोई सवाल या सुझाव या किसी और जानकारी के बारे में सवाल या सुझाव हो तो आप वह भी कमेंट जरूर करें, जिससे हम उस जानकारी के बारे में वीडियो लेकर आएंगे या आपके कोई सवाल या सुझाव होंगे तो उनके जवाब भी देंगे, सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुंचाने का हम प्रयास करेंगे। इसलिए आप कमेंट जरूर करें। जानकारी को अगर आपने पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन-कौन किसान भाई हमारी जानकारी को पूरा अंत तक देखते हैं। चैनल पर खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और भी कई सारे वीडियो डाल रखे हैं, आप वह भी जाकर देखें, उन्हें भी लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अमूल्य समय देकर आपने जानकारी को पूरा देखा, उसके लिए आपका विशेष धन्यवाद। फिर मिलते हैं नई जानकारियों के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। किसान साथियों, अगला वीडियो कौन से टॉपिक पर लेकर आना है वह भी कमेंट जरूर करें, जिससे हम जल्दी से वीडियो लेकर आएँ। धन्यवाद, जय हिंद।